सीरियल मन सुंदर में आवाज़ें आती हैं किचन से बर्तन गिरने की तो सारे लोग किचन में चले जाते हैं और वहाँ पर देखते हैं तो मटके से पानी पी रही होती है रूही और अजीब सा व्यवहार करती है, पूरी गीली होती है, बहुत बड़ा मटका होता है, नाहर आ जाता है, बरनी से पानी पीने लगती है। तो सब देख कर कहते हैं नल के नीचे अपना सिर लगा लेती है, जो माला पहने रहती है वह टूट जाती है, फिर उसे अच्छा लगता है। वह ले जाता है नाहर अपने कमरे में उसे और कहता है कि बीपी बढ़ गया होगा, चलो आराम करो। कहती है मुझे अब अच्छा लग रहा है, अभी इसके पहले लग रहा था जैसे जल रहा है पूरा शरीर। गुरु माँ माला देखती हैं और समझ जाती हैं कि वह टूट गई, इसलिए यह ठीक हो गई। और गुरु माँ कहती हैं नाहर को दूर रखना पड़ेगा, नहीं उसकी जान खतरे में आ सकती है, कल हम पूजा करवाएँगे। यहाँ पर पार्सल आता है दादी का। दादी खोल कर देखती हैं तो उसमें छोटे बच्चे के खिलौने होते हैं। जानबूझकर नाटक करती हैं क्योंकि उन्हीं ने खिलौने मंगाए थे। और पलक आती है तो सारे लोगों का दिमाग फिर ख़राब रहता है, सारे लोग पलक को चिल्लाते हैं और उसका पति भी कहता है कि तुम थोड़े दिनों के लिए मायके चले जाओ और ये दादी ने सिखाया है। दादी कहती हैं जाओ, हम लोगों को समय मिल जाएगा, हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और तुम कुछ दिन अपने मायके रह कर आओ, अपना सामान पैक कर लो, मैं ऑफिस से आता हूँ, तुम्हें छोड़ दूँगा। यहाँ पर रूही को नाहर परेशान देखकर उसके लिए पानी लेकर आता है और उससे कहता है कि आज मैं ऑफिस नहीं जाऊंगा क्योंकि तुम बीमार हो। माँ और दादी आती हैं तो उनसे कहती हैं कि नाहर ऑफिस नहीं जा रहे हो, फैक्ट्री में प्रॉब्लम्स थी कल। नाहर कहता है नहीं मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन रूही कहती है नहीं आप चले जाइए, मैं ठीक हूँ। वह बोलता है तुम अपना मोबाइल अपने पास रखना, मैं हर घंटे तुम्हें कॉल करूँगा और देखता रहूँगा कि तुम ठीक हो या नहीं, अपना ख्याल रखना, मैं जाऊँ या ना जाऊँ। ऊपर से माँ और दादी कहती हैं ये चला जाए तो अच्छा रहे क्योंकि नाहर के पिताजी को मैंने अपने मायके भेज दिया है। फिर नाहर कहता है ठीक है मैं जाता हूँ, तुम अपना ख्याल रखना।